रात में सोने से पहले ये छोटा सा काम करके सो जाना, अगर चाहिए लंबे घने और काले बाल, क्योंकि ये जो नुस्खा आज हम बनाने जा रहे हैं वो हमारे बालों के लिए बहुत ही कारगर होता है और गारंटी के साथ बालों को तेजी से लंबा और घना करता है। इसके बारे में कम लोग ही जानते हैं, इसलिए आज आप जरूर जान लें। लास्ट में जो चीज हम मिलाने वाले हैं उसे आप ध्यान से जरूर देख लें, क्योंकि वही है बालों का सीक्रेट हमेशा से सदियों से। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले रहे हैं विटामिन ई की कैप्सूल। जी हाँ दोस्तों, ये कैप्सूल बालों के लिए तो बहुत ही फायदेमंद होते ही हैं, साथ ही साथ हमारी स्किन के लिए भी बहुत ही लाभकारी होते हैं। ये कैप्सूल आपको आसानी से मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत ही कम रेट में। पोषक तत्वों की कमी और गड़बड़ दिनचर्या के कारण त्वचा में रूखापन आ जाता है। इसके साथ ही बाल भी बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं। ऐसे में विटामिन ई कैप्सूल इन्हें सेहतमंद रखने में बहुत ही मदद करने वाला है दोस्तों। इसके हाइड्रेटिंग और एंटी एजिंग गुण हमारी स्किन को टाइट रखते हैं और बालों को काफ़ी तेज़ी से लंबा और घना करने में मदद करते हैं। ये तरीका बहुत ही आसान है, ले-, लेकिन इसे जानते काफ़ी कम लोग हैं। 99% लोगों को तो पता ही नहीं है इस नुस्खे के बारे में, क्योंकि बालों को अगर बहुत ही तेज़ी से लंबा घना करना चाहते हैं तभी ये नुस्खा कारगर है दोस्तों, क्योंकि विटामिन ई कैप्सूल कमज़ोर बालों को पोषक तत्व देते हैं जिससे वो मजबूत हों और बालों की Growth तेज़ी से हो। एंटीऑक्सीडेंट से भरे होने के कारण उम्र से पहले अगर बाल सफ़ेद हो गए हैं तो आपके बालों की समस्या को भी दूर करेंगे, बालों को भी काला करते हैं। दोस्तों, चाकू की मदद से आप इसमें छोटा सा छेद बनाकर इसे अच्छे से निकाल लें। इसको दबाकर अच्छे से इसके अंदर को जेल को निकाल लें। ये जेल हमारे बालों के लिए बहुत ही कारगर होता है। इसे आप दबाकर अच्छे से एक किसी कटोरी में निकाल लें। दोस्तों, विटामिन ई ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसके गुण ही ऐसे हैं जो हमारे शरीर के साथ-साथ हमारे बालों के लिए बहुत ही कारगर हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो इस नुस्खे का आप ज़रूर प्रयोग करें। और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो आपको पूरी तरह से अपने बालों पर इसे अप्लाई करना है, अच्छे से अपने बालों पर लगाना है। तरीका आपको हम आगे बताएंगे वीडियो में। ऐसा कभी-कभी होता है कि स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं काम करता है, तो इस स्थिति में भी बाल टूटने लगते हैं, झड़ने लगते हैं। तो ऐसी समस्या को भी विटामिन ई बहुत अच्छे से दूर करता है, क्योंकि इसमें जो गुण पाए जाते हैं वो हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे हमें मिलते हैं मोटे, घने और लंबे बाल। साथ ही साथ डैंड्रफ की समस्या है तो इसमें भी विटामिन ई बहुत ही कारगर होने वाला है। इसे आप साइड में रख लें ताकि आगे का नुस्खा हम तैयार कर सकें। अब हम ले रहे हैं मेथी दाने। दोस्तों, मेथी दाने हमारे बालों के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं, बहुत ही कारगर होते हैं। बालों को लंबा करना है, घना करना है तो मेथी दाने का उपयोग जरूर करें।
बालों का कमज़ोर होना, टूटना, झड़ना और असमय सफ़ेद हो जाना एक बहुत ही आम समस्या हो गई है, लेकिन आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ये नुस्खा आपके बालों की केयर करेगा और आपके बालों को तेज़ी से लंबा और घना करेगा। मेथी का बीज तो आपके बालों की लंबाई को इतनी तेज़ी से बढ़ाएगा कि आप देखकर चौंक जाएंगे, क्योंकि इसमें एंटी फंगल और एंटी एलिमेंट्री गुण होते हैं जो हमारे बालों की Growth को बढ़ाते हैं। यहाँ तक कि मेथी दाने में कई रिसर्च भी हो चुके हैं जो बालों के लिए बहुत ही तेज़ी से लंबा और घना करने में कारगर साबित हुए हैं। दोस्तों, वॉल्यूम बढ़ाना है, जैसे अगर आपके बाल पतले हैं तो उन्हें घना करने में भी मेथी दाने बहुत ही कारगर साबित होंगे। साथ ही साथ है मेथी दाने में पाया जाने वाला पोटेशियम निकोटिनिक एसिड जो होता है वो बालों के फॉलिकल्स के अंदर जाके पोषण को प्रदान करता है, क्योंकि अगर फॉलिकल्स के अंदर बहुत से पोषण मिलेंगे तो बालों की Growth तेज़ी से होगी। दोस्तों, आपको एक बर्तन में केवल एक चम्मच मेथी दाने को लेना है, एक चम्मच मेथी दाना काफ़ी होगा। अब नेक्स्ट हम ले रहे हैं नारियल का तेल। नारियल का तेल तो है ही गुणों का खजाना दोस्तों। खाने के साथ साथ बालों के लिए भी बहुत सारे फायदे हैं। अगर आपके स्कैल्प में खुजली होती है, अगर आपके बॉडी में कहीं भी खुजली होती है, तो इस स्थिति में नारियल का तेल बहुत ही फायदेमंद होता है। खुजली में तो बहुत ही जल्द राहत देता है नारियल का तेल। यहाँ पर आपको लेना है केवल एक चम्मच। जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच हमने पिघला हुआ नारियल का तेल ले लिया है, क्योंकि ठंड के मौसम में नारियल का तेल जम जाता है। तो नारियल का तेल थोड़ा सा पिघला था तो उसे हमने ले लिया है, और आपको जमे हुए नारियल तेल है तो उसे भी ले सकते हैं। इसे अगर पिघला लेंगे तो अगर आप थोड़ा सा पिघला हुआ नारियल तेल लेते हैं तो ये पिघलने के बाद कम से कम एक चम्मच लेते हैं तो दो चम्मच हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर एक चम्मच लिया है, टोटल हमारे हो गए तीन चम्मच, यानी कि तीन चम्मच नारियल का तेल और एक चम्मच मेथी दाना। दोस्तों, नारियल के तेल में जो मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं वो बालों के रूखे और बेजान होने की समस्या को ख़त्म कर देते हैं और बालों को नमी प्रदान करते हैं। आपको गैस पे रखकर इसे बहुत ही लो फ्लेम पे आपको इसे पकाना है। कम से कम चार से पाँच मिनट तक इसे पकाना है। आपको लो फ्लेम पे रखना है, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे रखेंगे तो ये जल जाएगा। और आपको जब यह हल्का सा गुनगुना रहे तो आपको इसे अच्छे से छान लेना है। ध्यान रखना है कि पहले हमने लिया था विटामिन ई का कैप्सूल, जिस कटोरी में हमने विटामिन ई का कैप्सूल लिया था उसी कटोरी में आपको इसे छानना है। अच्छे से छान कर इसे अलग कर लें। नारियल के तेल में पाया जाने वाला लॉरिक एसिड जो बालों के जड़ों में समा जाता है और बालों को जल्दी से अवशोषित करने में मजबूर कर देता है। जी हाँ दोस्तों, बालों के जड़ों में जाके ये खुद को अवशोषित कर देता है, जिससे बालों को हाइड्रेटिंग मिलती है और हमारे बालों की Growth तेज़ी से होती है। फ्रिजनेस की समस्या खत्म हो जाती है ऐसे में, और बालों का टूटना तो बिल्कुल बंद हो जाता है। आपको चम्मच की मदद से इसे अच्छे से फेंट के मिलाना है दोस्तों, खूब अच्छे से मिला लें ताकि ये सभी नुस्खे आपस में मिल जाएं और बालों के लिए बने एक अमृत। दोस्तों, इसे अमृत से कम नहीं कहेंगे, क्योंकि अगर आपके बालों की Growth तेज़ी से होती है, बढ़ते हैं बाल, तो आपके लिए कुछ भी अमृत हो सकता है जो आपके बालों की Growth को बढ़ा दे। जी हाँ, इसमें जो पाए जाते हैं एंटीऑक्सीडेंट गुण, एंटी एलिमेंट्री गुण, वो आपके बालों के लिए बहुत ही कारगर होंगे। इसे लगाने के लिए आप रात में जब सोने जाएं तो अपने बालों में उंगलियों की मदद से अच्छे से लगाएं, स्कैल्प में अच्छे से लगाएं और बालों की लेंथ पे अच्छे से लगाएं। अगर आपके बाल ज़्यादा लंबे हैं तो इसे आप दोगुना यूज कर सकते हैं, यानी कि जैसे जैसे नुस्खा जितने मात्रा में हमने लिया है आप इसका दोगुना कर दें या फिर डेढ़ गुना करके भी आप उपयोग कर सकती हैं, क्योंकि किसी किसी के बालों की लेंथ ज़्यादा होती है। तो आप रात को सोने से पहले इसे लगाएं और मॉर्निंग में अच्छे से शैम्पू कर लें। और ध्यान रखना है कि सप्ताह में कम से कम दो से तीन बार ही शैम्पू करें, शैम्पू प्रतिदिन नहीं करना चाहिए। और जिस दिन आपको शैम्पू करना हो उस दिन आप इसे बनाकर लगा लें रात को। इसे आपको स्टोर करके रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जितना ताज़ा चीज़ लगाएंगे बालों पे, बालों की Growth उतनी अच्छी होगी। इसलिए नेचुरल लगाएं, ताज़ा लगाएं और बालों की Growth को बढ़ाएं। वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को Subscribe कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं। दोस्तों, चैनल को Subscribe करना ना भूलें।